नमस्का दोस्तों आज की इस वीडियों बात करने वाले हूं मैं टमाटर में लगने वाला कुछ इस तरह का रोग जिसमें लीफ करल की तरह आपको थोड़ी समस्या नजर आती है सामने आती है इसे आप लीफ करल कह सकते हो इसमें आपका पत्ता जो है बिल्कुल गड़ा और कुछ कहीं कहीं बीच में आपको पिलापन भी नजर आता है और यह मैं बात लेके चलूं तो कुछ एक खेतों में बहुत सारे दोस्तों के बहुत सारी ऐसे पौद ऐसी निकलती है और मेरे खेत में लगवग 2,000 पौदों के उपर लगवग 1 पौद ऐसा निकल जाता है ह परवार्स तो इसका जो रिजन किया रहाते है और किया आपने ट्रीट्मेंट करनाया तो इसी के बारे में आज इस वीडियो में बात करूँगा तो पहले मैं आपको फरॉप जिग ज involving भारे में बता दीजे अगर यह तो मैं जो दवाईया बताता हूं उसके अलावा भी और भी बहुत सारी दवाईया रहती हैं तब ही करके में मार्केट में जो है आस तक जो है दवाईय का नाम नहीं बताता प्रैफर क्योंकि कुछ एक स्ट्रेट कुछ एक सहर ऐसे रहते हैं जहां पर दवाईय का नाम बताऊंगा वह वहां पर अविलेवल नहीं होगी तो फिर उन्हें लेने में प्रावलम होती है या फिर आप उन्हीं का प्रयोकर होगे तो इसलिए मैं आज तक दवाईय का नाम नहीं लेता था तो जैसे आप पीछे पौदा देख पा रहे हो तो बात करत होती है क्योंकि हम उसमें ज्यादा इंसेक्टि साइड का प्रयोग नहीं करते हैं अगर ज्यादा कर दें तो उससे भी हमारा पौदा जोलस जाता है तो हम भिलकुल एवाइड करते है चोटी स्टेज में अपने पौदा को जो है खिरना से क्री करना है वी वाली तो जो रस और उन से वो के और रसी नहीं चूछती है वह एक तरह का वाइरस भी पॉद्दे के अंदर इंज़र्ड कर देती है जो कि दिरे दिरे इस तरह का होजाता है इसमें आपको पथी थोड़ी हायाई इसमें आपको फुल तो नजर आएंगे आते होगे तो वह जो है फल में तबस तो इसके उपचार के लिए आपके इसके ओपर बहुत सारी कंपने के इंसेक्टिसाइड का पहले प्रयोकर है जैसे कि आपका सेजिन्टा का एक्टर हो गया एरो हो गया जिसमें थायोमिठाक्सियों में हो जाए अपका और बायर का एम एड़ एक्टर आ आपका एक्टर आ गया ऐसी चीजों कि आप इसके ऊपर व्हों पर Dwbor कलोजाए गा पर kit control होने के बाद भी यह चीज खतम नहीं होती है तो इसके लिए आपको जो है इसके उपर fungicide का फिर छिटकाव करना होता है fungicide कोई normal नहीं आपके लिए इसके copper oxy chloride और antibiotic का छिटकाव इसके उपर करना जुरूरी होता है पर उससे भी यह पूरी तरह से control नहीं होता है आपके लगवग हजार पौदों के उपर एक दो ऐसा पौदों में निकलता है यह चीज तो आप यह करिए कि इस पौदे को जड़ से उखाड के कहीं दूर फैंक दीजिए या इसको दबा दीजिए कहीं गड़े में और बाकी जितनी आपकी खेव रहती है आसपास की उसमें जो है कॉपर ऑक्सिक्लोराइड और एंटिबाइटिक के चड़काओ कर दें तो इसी होगा कि यह वाइरस आपका पौदे से दूसरे फैदे में नहीं फैलेगा और बाकी के पौदे आपके जो है स्वस्त रहेंगे और दोस्तु इस पौदे को खेत में रखके आपको आगे कुछ फाइदा होने वाला भी नहीं है केवल आपका जो है यह पचास प्रति कर सकते हो आपका M45 आ गया उसकी स्प्रे करके भी आपको थोड़ा कंट्रोल कर सकते हो 50 परसंट तक और जितनी पतियों में जो है इनिसियल स्टेट में आपका यह निकल जाता है तो उन पतियों को एकदम से काट कि आप खेत से दूर फैंक दे ताकि और पत्ते और जो आप जरूर कर दें